हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? Welcome back to the channel. आज यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ एसएससी की तरफ से अपडेट। यहाँ पे कोई भी ग्रेजुएट के लिए vacancy निकाली गई है और 4000 प्लस वैकेंसीज अनाउंस की गई है। वीडियो को आप एंड तक देखना, यहाँ पे कोई भी ग्रेजुएट फ्रेशर अप्लाई कर सकता है और आपको यहाँ पे सैलरी बहुत अच्छी मिल जाएगी। तो चलिए इसी के साथ आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे डिस्कस करेंगे eligibility criteria, डिटेल में समझ लेंगे ताकि आपको पता चल जाए अप्लाई करना है या नहीं। और अगर आप पहली बार इस चैनल पर विजिट कर रहे हो, सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से प्रेस करना अगर आपको latest job updates and career guidance के वीडियोस चाहिए। इस चैनल पर हमारा फोकस सिर्फ और सिर्फ फ्रेशर्स के लिए अपॉर्चुनिटीज फाइंड करना रहता है, तो अगर आप फ्रेशर हो तो ये चैनल आपके लिए है। और हाँ, बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि डेली अपडेट आपसे मिस ना हो। अब यहाँ पे डिस्कस करेंगे एसएससी की ये जो अपडेट है, as I said graduate fresher apply कर सकता है। यहाँ पे इन्होंने दो पोजीशंस निकाली हुई है, एक है यहाँ पे एग्जीक्यूटिव की सब इंस्पेक्टर, एक है सब इंस्पेक्टर जीडी। तो दोनों पोजीशंस के बारे में बात करेंगे। लेकिन अगर आप एसएससी में इंटरेस्टेड नहीं हो, आपको यहाँ पे कोई प्राइवेट कंपनी इसके बारे में जानना है और वहां पे अप्लाई करना है, तो मैं आपको यहाँ पे कुछ अपॉर्चुनिटीज के बारे में बताना चाहूंगा जो अभी एक्टिव है। सो, जैसे ही आप डिस्क्रिप्शन में जाओगे आपको बहुत सारी jobs की लिंक मिलेगी। आपको मैं पहली जॉब बताता हूँ जो मुझे पसंद आई, हैदराबाद में है, business development and sales executive की। 15,000 से 30,000 तक की आपको सैलरी मिल जाएगी। जैसे ही क्लिक करोगे, ऐप इंस्टॉल कर लिया, रजिस्ट्रेशन कर लिया, तो डायरेक्टली आप ऐसी स्क्रीन पे पहुंचोगे जहां से आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट लिंक आपको मिल जाएगी जस्ट डायल की, जहां पे सेल्स एंड Marketing Executive की vacancy है। मुंबई में है, 20,000 से 30,000 आपको मिल जाएंगे। जॉब रिक्वायरमेंट्स एंड डिस्क्रिप्शन आपको यहाँ पे दिख रहा होगा और आप यहाँ पे डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हो। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे एचआर ने रिस्पॉन्ड किस तरह कितना परसेंटेज किया हुआ है, 90% किया हुआ है, मतलब आपको यहाँ पे रिस्पॉन्स मिल जाएगा। उसके बाद थर्ड लिंक है Relationship Manager की, इंडियन मनी में, बेंगलुरु लोकेशन है और 15,000 पर मंथ आपको मिल जाएंगे। और ये work from home opportunity, 100 opening से आप यहाँ पे बिल्कुल अप्लाई कर सकते हो और एचआर का रिस्पांस 100% दिखा रहा है। आपको और भी बहुत सारे लिंक्स मिल जाएगी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, चेक करना मत भूलना। और अभी अपना ऐप पे जॉब मेला चल रहा है। ये तो कुछ अपडेट्स थी जो मैंने आपको बताई। ऐसी 2 लाख से ज्यादा jobs पोस्ट की गई है 10,000 से ज्यादा कंपनीज के थ्रू इस एप्लीकेशन में। इसमें टॉप ब्रांड्स आती है जैसे कि Amazon, Tata, Swiggy, Reliance, ऐसी टॉप ब्रांड्स जो यहाँ पे अपना ऐप के थ्रू रिक्रूट कर रही है। आपको यहाँ पे 40,000 पर मंथ तक की सैलरी की जॉब मिल सकती है। एंड सबसे अच्छी बात, यहाँ पे कोई चार्जेस नहीं है। यहाँ पे आपको कोई भी चार्जेस पे नहीं करने, ना रजिस्ट्रेशन के, ना जॉब में अप्लाई करने के, ना ही कोई क्रेडिट वाली ट्रायल वाली सिस्टम है। आप बिल्कुल फ्री में अप्लाई कर सकते हो। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी जहां से आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हो। अगर आपने ऐप इंस्टॉल कर लिया है और रजिस्ट्रेशन कर दिया है, नहीं किया तो पहले वो कर लेना, then आप डायरेक्टली अप्लाई कर पाओगे। सो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जरूर से चेक कर लेना। Now continue करते हैं एसएससी की आज के अपडेट में। यहाँ पे मैंने आपको बताया sub inspector GD and sub inspector executive में vacancy है और यहाँ पे नंबर ऑफ पोस्ट जो है एग्जीक्यूटिव में आपको 220 मिल जाएगी मेल के अंदर, फीमेल के अंदर 112 और यहाँ पे जीडी के अंदर टोटल वैकेंसीज अगर हम बात करें तो मेल फीमेल की यहाँ पे BSF, CISF, CRPF, ITBP, SSB ऐसी टोटल यहाँ पे आपको 3960 वैकेंसीज मिल जाएगी, जो कि यहाँ पे बहुत बड़ा नंबर है। और अगर आप दोनों का एडिशन करोगे तो ये वैकेंसीज 4000 से ज्यादा हो जाती है। अब यहाँ पे अगर हम बात करें ना तो इस ये एप्लीकेशन टेंथ अगस्त से स्टार्ट हो चुका है और इसकी लास्ट डेट थर्टी अगस्त है। आपके पास अभी भी एम्पल टाइम है अप्लाई करने का, बहुत ज़्यादा आपको यहाँ पे जो है लंबी प्रोसेस नहीं करनी पड़ेगी। अगर एसएससी की वेबसाइट पे ऑलरेडी अपने प्रोफाइल बना ली है तो डायरेक्टली अप्लाई कर पाओगे, वरना आपको यहाँ पे प्रोफाइल बनानी होगी जिसके लिए आपको बहुत ज़्यादा वक्त नहीं देना होगा। बात करते हैं आगे, ये जो पोजीशंस है इसके अंदर सैलरी वगैरह क्या मिल जाएगी। तो जैसा कि यहाँ पे पे आउट आपको स्क्रीनशॉट में दिख रहा होगा, 35,400 लेवल सिक्स का आपको बेसिक पे मिल जाएगा और ये आपका जो है टाइम टू टाइम बढ़ता जाएगा जैसे एज पर द नॉर्म्स होता है। लेकिन ये 35,400 बेसिक पे है। अगर हम बात करें सारे टोटल अमाउंट्स की तो ये आपका 50 से 60,000 के बीच में रेंज करेगा। कोशिश करूंगा कि आपको यहाँ पे पूरा सैलरी का ब्रेकडाउन यहाँ पे स्क्रीनशॉट के थ्रू बता दूं। यहाँ पे अगर बात करें ना तो जीडी की जो vacancy है वो ग्रुप बी में आती है और यहाँ पे एग्जीक्यूटिव की जो vacancy है वो ग्रुप सी में आती है। लेकिन यहाँ पे जो पे है लेवल सिक्स का दोनों में सेम रहेगा। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में बात करें तो आपकी यहाँ पे डिग्री कंप्लीट हो गई होनी चाहिए थर्टी अगस्त 2022 तक। मतलब कि अगर आप 2022 में पास आउट हुए हो तो आपका अभी तक तो रिजल्ट आ गया होगा, तो आराम से आप अप्लाई कर सकते हो। बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की एंड बाकी इंपॉर्टेंट डिटेल्स की। तो इन्होंने डेट में बाकी चीजें तो दी हुई है, जैसे कि यहाँ पे ये एग्जाम कब कंडक्ट करने वाले हैं। तो अगर हम बात करें तो इन्होंने टेंटेटिव दे दिया है, एक्चुअली टेंटेटिव भी नहीं है, यहाँ पे कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन का सिर्फ मंथ दिया हुआ है जो कि है नवंबर 2022। ये पहली एग्जाम का होता है, जनरली आगे की प्रोसेस के बारे में ये लोग नहीं बताते हैं, एसएससी का ऐसा रहता है और थोड़ा लेट होगा। आपको मीनवाइल कोई और जॉब फाइंड करनी होगी और पैरेलल इसमें आप यहाँ पे जैसे जैसे एग्जाम के लिए बुलाते हैं आपको यहाँ पे अपियर करना होगा, क्योंकि इस recruitment में काफी लंबा टाइम चला जाएगा। सो, यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात करते हैं। एप्लीकेशन फीस यहाँ पे सौ रुपये है और वो भी यहाँ पे एस सी एस टी वालों को पे नहीं करनी होती है, जो जनरली सेम ही रहता है। यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ है, विमेन एस सी एस टी उनको यहाँ पे फीस पे करने की जरूरत नहीं है। सो, अब आते हैं सिलेक्शन प्रोसेस पे। लेकिन जैसे हम स्क्रॉल कर रहे हैं तो पहले इन्होंने एग्जाम सेंटर्स दे दिए हैं, तो उसका स्क्रीनशॉट मैं आपको डिस्प्ले कर देता हूँ। तो ये एग्जाम सेंटर्स है, ऑलमोस्ट सारे लोकेशंस अवेलेबल है। और स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन क्या रहेगा, तो आपका यहाँ पे पेपर वन रहेगा, फिर यहाँ पे physical endurance test and physical standard test रहेगा एंड बाद में आपका पेपर टू रहेगा, देन मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। आपको यहाँ पे फिजिकल टेस्ट जो रहेगी वो क्वालिफाई करनी होगी और पेपर वन पेपर टू वो आपको जो है अच्छे मार्क्स लाने होंगे। तो पेपर वन में आता है general intelligence and reasoning, general knowledge and awareness, quantitative aptitude, English comprehension. सारे 50 क्वेश्चन है, 50 मार्क्स है और दो घंटे का टाइम दिया जाएगा। पेपर टू के अंदर इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन रहेगा जो कि 200 क्वेश्चंस रहेंगे और 200 मार्क्स रहेंगे और ये यहाँ पे दो घंटे के लिए आपको टाइम दिया जाएगा। सो ये जो पेपर वन पेपर टू है आपको सेम डे ही देना होगा, इसके लिए कोई सेपरेट डे नहीं होगा। यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग है 0.25 की और यहाँ पे आपको अच्छे मार्क्स लाने होंगे क्योंकि आपका जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा वो इसी के बेसिस पे बनेगा जो आपका फाइनल सिलेक्शन होगा, क्योंकि यहाँ पे कोई इंटरव्यू ऐसा कुछ नहीं है, तो ये एग्जाम के थ्रू ही यहाँ पे ये लोग सिलेक्शन करने वाले हैं। आगे बात करते हैं सिलेबस के बारे में। तो सिलेबस दिया हुआ है, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग का दिया हुआ है एंड नॉलेज अवेयरनेस, सबका सिलेबस इन्होंने डिटेल में दिया है। वन बाय वन सारे सब्जेक्ट्स के सिलेबस आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहे होंगे। पेपर टू में भी इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन का सिलेबस इन्होंने दिया है। अब बात करते हैं फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट की एंड फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट की। तो यहाँ पे जो है एंड्योरेंस का मतलब ये होता है कि यहाँ पे आपकी जो है रनिंग वगैरह चेक की जाएगी, और स्टैंडर्ड मतलब ये आपके बॉडी में डायमेंशंस होने चाहिए, मिनिमम इतने होने चाहिए। जैसे कि मेल कैंडिडेट्स की हाइट 170 एंड यहाँ पे जो है चेस्ट जो है अनएक्सपांडेड 80, एक्सपांडेड 85, और जो बाकी अलग-अलग जगह से बिलोंग करते हैं उनका यहाँ पे दिया हुआ है, और फीमेल का भी अलग से दिया हुआ है। तो ये सारी चीज़ें हैं, इतना तो होना ही चाहिए। अब एंड्योरेंस टेस्ट की अगर हम बात करें तो मेल कैंडिडेट्स को यहाँ पे 100 मीटर रेस कंप्लीट करनी होगी 16 सेकंड में, 1.6 किलोमीटर की रेस 6.5 मिनट्स में एंड लॉन्ग जंप 3.65 का तीन चांस दिए जाएंगे। High jump 1.2 metres and shot put 4.5 metres in 3 chances, ये आप, आपको यहाँ पे करना रहेगा। और फीमेल के लिए 100 metre, 800 metre, long jump 2.7, high jump 0.9, जो भी होगा आपको स्क्रीनशॉट भी दिख रहा होगा, जिससे आप यहाँ पे वीडियो पॉज करके पूरा रीड भी कर सकते हो। तो ये है फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट एंड आपको यहाँ पे जो है बाकी आगे जो है अगर आपका सिलेक्शन होता है देन आपका यहाँ पे मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। अब किस तरीके से अप्लाई करना है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले वन टाइम रजिस्ट्रेशन आपको करना रहेगा S S C dot N I C dot in पे। आप में से बहुत सारों ने ये कर लिया होगा, अगर हो चुका है तो नेक्स्ट आपको जो है इसमें अप्लाई करना होगा। इसका आपको नोटिफिकेशन ऑफिशियल वेबसाइट पे दिख रहा होगा, नहीं तो इन्होंने नोटिफिकेशन में भी क्लियरली मेंशन किया हुआ है। आप यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन आपको जो वेबसाइट पे दिखेगा, जैसे ही आप ओपन करोगे तो यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से नेम भी दिखेगा। वेबसाइट पे जाओगे तो sub inspector in Delhi police and central arm force examination 2022, इस पर क्लिक करोगे तो ये एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा और कुछ पहली स्क्रीन आपको इस तरीके से दिखेगी, जिसमें आपको बेसिक अपनी डिटेल्स वगैरह फिलअप करनी है, जो शायद फिलअप होके आएगी क्योंकि आपने वन टाइम रजिस्ट्रेशन कंप्लीट किया है। बाद में आपको आगे सिलेक्ट करना होगा कि भाई आप यहाँ पे अपने टेंथ स्टैंडर्ड, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड कब कंप्लीट किया है और बाकी बेसिक अगर एनसीसी सर्टिफिकेट है तो उसका रिलैक्सेशन मिल जाता है, है तो येस करके अपना जो है सर्टिफिकेट वगैरह वो सब मेंशन करना रहेगा। सो, जो भी डिटेल्स मांगते हैं वो बेसिक आप फिलअप करोगे, देन आपको यहाँ पे पूछा जाएगा कि भाई आप यहाँ पे किसके अंदर अप्लाई करना चाहते हो, क्योंकि यहाँ पे जीडी एंड एग्जीक्यूटिव दो है तो दोनों में से कोई एक आपको सिलेक्ट करना रहेगा। जैसे आप सिलेक्ट करते हो आपका यहाँ पे एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा। बहुत सिंपल प्रोसेस है, स्क्रीनशॉट की हेल्प से इन्होंने पूरा डिटेल में दिया हुआ नोटिफिकेशन में आप चेकआउट कर सकते हो, जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। सो, ये है पूरा अपडेट एसएससी का। कोशिश की है मैंने कम से कम टाइम में आपको ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करूं।
ऑल्सो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में अपना ऐप के ऊपर जो भी jobs है, कुछ jobs के लिंक मैंने प्रोवाइड की हुई है, जो आप चेकआउट करना मत भूलना। इस एप्लीकेशन पे आपको 40,000 पर मंथ तक की सैलरी की जॉब मिल सकती है अगर आपके पास प्रॉपर स्किल्स है और कंपनी ने यहाँ पे जो वैकेंसी पोस्ट की उसके लिए आप कंप्लीटली फिट होते हो। सो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, चेक करना मत भूलना उसको भी। एसएससी की भी लिंक मैंने प्रोवाइड कर दी है, उस पर आपको notification as well as apply करने की लिंक मिल जाएगी। थर्टी अगस्त लास्ट डेट है एसएससी में अप्लाई करने की, तो वहां पर जल्दी से अप्लाई कर दीजिए अगर आप इंटरेस्टेड हो। सो आई होप आपको वो सारी चीजें समझ में आ गई होगी और वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारी चैनल से हेल्प मिलती है तो जरूर से सब्सक्राइब कर देना और लाइक करना मत भूलना। वैसे आप हमारी दूसरी वीडियोस चेकआउट कर सकते हो, रिसेंटली जो हमने बनाई हुई है what is data science and कुछ इंटरव्यूज भी कंडक्ट किए हुए हैं, जो चेक करना मत भूलना, मैं आई बटन में अटैच कर दूंगा। सो चलिए इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट job update में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।